Xiaomi ने फिर से एप्पल से एक फीचर अडेप्ट किया है, इंस्पायर किया है या चोरी किया है, आप लोग कुछ भी बोल सकते हो। बट यहाँ पे हमें एक और नया फीचर देखने को मिलने वाला है जो कि डिट्टो आपको पहले एप्पल में देखने को मिलता था, बट अब आपको देखने को मिलने वाला है Xiaomi के hyperos में, जिसका नाम है Mi Beam। अभी किस तरह से काम करता है, इसमें फीचर्स क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। इसकी पूरी डिटेल बताऊंगा कि क्या ये आपके फ़ोन के लिए आएगा कि नहीं, ग्लोबल में फीचर कब रिलीज किया जाएगा, इंडिया में आएगा कि नहीं, उसी के साथ कौन कौन से डिवाइसेस के लिए सपोर्टिव होने वाला है। बट उससे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि Mi Beam टेक्निकली यहाँ पे क्विक शेयर की तरह ही है। बट आप सभी को पता है कि जो एप्पल ने अपना नेम ड्रॉप फीचर लॉन्च किया था, जहां पे हम लोग दो फ़ोन को टच करते हैं, दोनों ही एप्पल के फ़ोन होने चाहिए, देन आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली कोई भी फाइल, कॉन्टैक्ट, फोटो ये शेयर कर सकते थे। अब ये फीचर को आए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है ऑलरेडी एप्पल के लिए और वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा है, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और उसी के साथ डायनेमिक आइलैंड के बारे में आप लोगों को पता ही होगा। तो Xiaomi ने वो चीज़ तो पहले ही HyperOS में दे दी, बट उसी के साथ यहाँ पे Mi Beam के साथ यहाँ पे आपको नेम ड्रॉप या फिर बोल सकते हो एयर ड्रॉप वाले फीचर भी देखने को मिल रहे हैं। तो Mi Beam भी डिट्टो वैसे ही काम करती है। अगर आप लोग दो फोन्स को आपस में टच करोगे देन आप लोग इजीली अपनी कोई भी वीडियो हो गई या फिर कोई भी ऑडियो हो गई, कोई भी इमेज हो गई, कोई भी कॉन्टैक्ट हो गया, ऐसी फाइल्स को शेयर कर सकते हो। साथ साथ एंड्रॉयड फाइल को भी शेयर कर सकते हो। वैसे मैं क्लियर कर दूं कि यहाँ पे Xiaomi या एंड्रॉयड सिस्टम में भी आपको एंड्रॉयड बीम नाम से एक चीज़ आने वाली है अपकमिंग डेज में, जिस पे काम किया जा रहा है गूगल की तरफ से। बट उससे पहले ही यहाँ Xiaomi अपनी जो Mi Beam है वो लॉन्च करने जा रहा है। वैसे मैं क्लियर कर दूं कि MIUI 14 के टाइम से इसकी टेस्टिंग चल रही थी, जब मैंने इसके फीचर्स के बारे में बताया था HyperOS के, देन मैंने Mi Beam को भी मेंशन किया था, बट उस समय तक क्लैरिटी नहीं थी कि किस तरह से काम करेगा। बट अब इसकी एक लुक आ चुकी है सामने, जहाँ पे डिट्टो दिखाया गया है कि इस तरह से काम करने वाला है। और क्लियर कर दूं गाइस, यहाँ पे जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो एनएफसी के अंदर देखने को मिलेगा कुछ इस तरह का, जहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन ENABLE करने के लिए कहा जाएगा, जिसको ENABLE करने के बाद अगर आप लोग दो Xiaomi फोन्स को टच करके कोई भी फाइल को शेयर करते हो वो इंस्टेंटली दूसरे फोन में ट्रांसफर हो जाएगी। बट वो जो एनिमेशन है अभी तक तो देखने को नहीं मिल रहा है, जो कि एप्पल में देखने को मिलता था, जो कि बहुत ही ज़्यादा कूल है। बट अपकमिंग डेज में Xiaomi उसको भी कॉपी करके उसमें ज़रूर लेके आएगा। बट इसमें एक ड्रॉबैक है और मैं क्लियर कर दूं कि अभी ये जो फीचर है वो चाइना के लिए टेस्ट किया जा रहा है, तो जो चाइना का HyperOS है उसमें ही देखने को मिलेगा। वैसे अगर आप लोग वो रोम को ट्राई करोगे ग्लोबल में या ग्लोबल की जो रोम होगी उसमें भी देखने को मिल सकता है, बट अभी इंडिया के लिए ये फीचर डिस्क्लोज नहीं किया गया है। उसी के साथ मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो इंडियन डिवाइसेस हैं उनके फ़ोन में या फिर बोल सकते हो ग्लोबल के डिवाइसेस के फ़ोन में एनएफसी का सपोर्ट होना चाहिए। और आप सभी को पता है कि ग्लोबल के मेजॉरिटी फ़ोन में आपको एनएफसी देखने को मिल जाता है, बट इंडिया के डिवाइसेस की बात करें तो इसमें एनएफसी नहीं है। तो जिन डिवाइसेस में एनएफसी है इंडिया में उनमें ये प्रॉपरली वर्क करने वाला है, उन्हीं में ये एक्सेसिबल होगा। ये चीज़ यहाँ पे Xiaomi ने काफ़ी तक क्लियर कर दी है, जो कि टेक्निकली एक वैलिड भी चीज़ है, क्योंकि ये एनएफसी की हेल्प से ही यहाँ पे इसे इंप्रूव किया जा रहा है। बट मैं पहले क्लियर कर दूं गाइस कि ये एप्पल की तरह स्मूथ नहीं होने वाला, यहाँ पे आपको काफी तक ग्लिचेस देखने को मिल सकता है, थोड़ा बहुत डिले देखने को मिल सकता है, बट आप लोगों को ओवरऑल जो चीजें हैं वो काफी मिनिमाइज देखने को मिलेगी। तो hyperos के रिगार्डिंग एक्साइटमेंट बनाए रखने के लिए यहाँ पे इस फीचर की टेस्टिंग कंप्लीट कर दी गई है, जिसको बहुत जल्द लॉन्च किया जाने वाला है। तो अभी तो काफी लिमिटेड डिवाइसेस को ही Mi Beam के फीचर देखने को मिल रहे हैं, बट अपकमिंग डेज में इसको फुल्ली ग्लोबल के लिए, इंडिया के लिए रोल आउट किया जाएगा। और जैसे ही गाइस इसको रोल आउट किया जाएगा, इसके रिगार्डिंग आप लोगों को पता है कि इन्फॉर्मेशन मैं आप तक पहुंचा ही दूंगा। बट मैं क्लियर कर दूं गाइस कि आप इसे अभी भी एक्सेस कर पा रहे हो, मतलब आप इसे चला नहीं पाओगे, बट ये आपके फ़ोन में ऑलरेडी है। तो आप इसे कैसे एक्सेस कर सकते हो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपने क्या करना है, आपने जाना है अपने फ़ोन में, आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी प्ले स्टोर से जिसका नाम है एक्टिविटी लॉन्चर। मोस्टली मुझे पता है कि जो Xiaomi Redmi Poco user है इसके बारे में जानते होंगे। तो आपने सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद गाइस थोड़ा बहुत टाइम लगता है, और जब तक ये टाइम लग रहा है ना, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। मुझे पता है गाइस जो डेली बेसिस में मेरे चैनल को देखते हैं वो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं, बट जो नए हैं गाइस वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। तो जैसे ही आपको पूरी लिस्ट देखने को मिल जाएगी, उसके बाद आपने इसे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते करते गाइस बिल्कुल एंड पे चले जाना है और वहां पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा दो सेटिंग्स का। तो जो पहली सेटिंग है उसमें तो आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, नॉर्मल चीजें हैं। बट जो सेकंड है गाइस सेटिंग, उस पर अगर आप लोग क्लिक करते हो, उसके बाद आप लोग थोड़ा स्क्रॉल करते हो तो नीचे जाके आपको देखने को मिलेगा कि Mi Beam ऑलरेडी आपके फ़ोन में है। मतलब MIUI 14 जिनके फ़ोन में है ना गाइस, उनमें भी आपको Mi Beam देखने को मिल रही है, बट आप लोग उसे एक्सेस नहीं कर सकते क्योंकि उसको ब्लॉक किया गया है। और आप सभी को पता है कि एक्सपेरिमेंटल फीचर्स के लिए इनको ज़रूर लॉन्च किया जाता है, बट टेस्टिंग के बाद ही इसको पब्लिकली लाया जाता है या ऑफिशियल स्टेबल अपडेट दिए जाते हैं। अभी के लिए जो Mi Beam है गाइस वो थोड़ा सा होल्ड पे ही चल रहा है, बट अपकमिंग डेज में इसको पब्लिकली रोल आउट जरूर किया जाएगा कुछ कंडीशंस के साथ। तो आप लोग भी अपने फ़ोन में जाके ऐसे जाके ट्राई कर सकते हो, ओपन नहीं कर पाओगे बट ट्राई करके देखोगे कि आपके फ़ोन में Mi Beam है या नहीं। बाकी गाइज आपका इसके ऊपर क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और ऐसी और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। So guys thank you for watching.